प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, जय हिंद। मध्य प्रदेश अर्धवार्षिक परीक्षा पेपर 2022-23, कक्षा 11वीं, सब्जेक्ट अर्थशास्त्र। देखिए एक से लेकर 23 तक संपूर्ण सॉल्यूशन आपको इसी वीडियो में मिलेगा। पेपर रहेगा आपका 80 नंबर का। पेपर आपका 9 तारीख का है। सभी स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, जितने भी 11th वाले जुड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, इस कारण से ये वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए बनाया जा रहा है जो वास्तव में अर्धवार्षिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। तो साथियों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला क्वेश्चन हम देखेंगे स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन आपका स्टार्ट होगा। उन सभी क्वेश्चन के आंसर पहले आपको लाइव चैट में बताना है, फिर आपको उसका सही उत्तर भी बताया जाएगा। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए विद्यार्थियों हम स्टार्ट करते हैं। और आपको कक्षा 11वीं से संबंधित अर्थशास्त्र विषय के कुछ भी यदि पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जाइए और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। चलिए विद्यार्थियों हम बात करेंगे अब क्वेश्चन नंबर पहले की। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो ज़रूर करिएगा, ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला क्वेश्चन है, से संबंध गुणांक का मान माइनस प्लस एक के बीच स्थित होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा एक के बीच स्थित होता है। निर्देशांक खाली स्थान है ये, निर्देशांक आर्थिक बैरोमीटर के रूप में जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन, आधार वर्ष का सूचकांक हमेशा एक होता है। भारत में ब्रिटिश शासन से पूर्व भारतीय अर्थव्यवस्था बहुत विकसित थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ब्रिटिश शासन से पूर्व भारत में कुटीर उद्योग विकसित दशा में थे। सांख्यिकी के जन्मदाता पीसी महालनोबिस है, पीसी महालनोबिस है। अगला क्वेश्चन है, श्रेणी के व्यक्तिगत पदों के समांतर माध्य से लिए गए विचलनों का योग शून्य के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? शून्य के बराबर होता है। अब सही विकल्प यहाँ पर हम देखेंगे। देखिए डायरेक्ट यहाँ पर क्वेश्चन के आंसर बताऊंगा, चार ऑप्शन देने से कोई मतलब नहीं होगा, आपको डायरेक्ट आंसर ही पता होना चाहिए। यदि अर्धवार्षिक परीक्षा में अच्छे मार्क्स प्राप्त करना है तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सभी विद्यार्थी ध्यान दीजिएगा और अपने सभी दोस्तों को एक बार ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन आपको पेपर में ज़रूर देखने को मिलेंगे। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, उत्पादन क्रिया एक भाग है, किसका है? तो यह है आर्थिक क्रिया का। अनुसंधानकर्ता द्वारा स्वयं संकलित किए गए आंकड़े कहलाते हैं, वो कहलाते हैं प्राथमिक समंक। क्या कहलाते हैं? प्राथमिक समंक कहलाते हैं। हरित क्रांति के जनक है, हरित क्रांति के जनक है तो यह है एम एस स्वामीनाथन। कौन? एम एस स्वामीनाथन है। अगला क्वेश्चन, पूर्ण ऋण आत्मक से संबंध सदैव होता है, तो सदैव क्या होता है? शून्य होता है। मित्रों नोट करिएगा, क्या होता है? शून्य होता है। अगला क्वेश्चन, हमारे देश में नीति आयोग कब गठित हुआ? एक जनवरी 2014 को हमारे देश में नीति आयोग की स्थापना हुई, मतलब गठन उसका हुआ। अगला क्वेश्चन, सांख्यिकी गणना का विज्ञान है, किसने कहा है? जो सांख्यिकी जो होती है वो गणना का विज्ञान है, ये कहा है ए एल बावले ने। किसने कहा है? ए एल बावले ने। नोट करके रखिएगा, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर एक शब्द एक वाक्य में उत्तर देखेंगे। व्यावसायिक ऊर्जा के एक स्रोत का नाम बताइए, तो इसका नाम है इलेक्ट्रिसिटी। भारत में निम्न स्वास्थ्य का एक कारण लिखिए, तो निम्न स्वास्थ्य का एक कारण है वो है जनसंख्या। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विश्व स्तर पर एक गरीब देश का नाम लिखिए, तो इसका नाम है सिएरा लियोन गणराज्य, सिएरा लियोन गणराज्य। अगला क्वेश्चन, किस देश में एक संतान नीति की घोषणा की गई है? तो इसका नाम है चीन। ठीक है, चीन। किस देश में एक संतान नीति की घोषणा की गई है? चीन। अगला क्वेश्चन, मनरेगा अधिनियम कब लागू हुआ? तो एक अप्रैल 2008 में मनरेगा अधिनियम लागू हुआ। अगला क्वेश्चन, उत्पादन में सक्रिय घटक में है जो करते हैं, क्या करते हैं? ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो ये हुई उन्नीस सौ पिचहत्तर में, 1975। अब सही जोड़ी आपको मिलाना है। वाणिज्यिक ऊर्जा स्रोत प्राकृतिक गैस, गैर वाणिज्यिक ऊर्जा स्रोत पवन ऊर्जा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, वाणिज्यिक और गैर वाणिज्यिक। पवन ऊर्जा गैर वाणिज्यिक होती है और वाणिज्यिक होती है प्राकृतिक गैस। और मिश्रित अर्थव्यवस्था चीन की। भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र के आधार पर देश पाकिस्तान। वन कटाई रोको आंदोलन, चिपको आंदोलन। अगला नाबार्ड, इसका होगा जुलाई उन्नीस सौ बयासी। ठीक है, अब सत्य की बात करेंगे। देखिए, जो भी देख रहे हैं लास्ट तक इस वीडियो को, आप इस वीडियो को देख कहाँ से रहे हैं, आपके ज़िले का नाम ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़िएगा। ठीक है, वहाँ पर आपको तमाम प्रकार के पीडीएफ वगैरह मिलते रहते हैं। जनसंख्या वृद्धि का प्रति व्यक्ति आय पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, असत्य पड़ता है। कुल पूर्ति को शुद्ध राजकीय उत्पाद ही कहते हैं, असत्य। स्वतंत्र विनियोग का राष्ट्रीय आय से कोई संबंध नहीं रहता, तो ये क्या है, सत्य। कीन्स का रोजगार सिद्धांत न्यून मांग का सिद्धांत भी कहलाता है, सत्य। पूर्ण रोजगार का आशय शून्य बेरोजगारी नहीं होती, सत्य। स्थिर लागत को पूरक लागत भी कहते हैं, सत्य। क्वेश्चन नंबर छठा, सांख्यिकी से आप क्या समझते हैं? ठीक है, अब ये क्वेश्चन आ चुके हैं आपके। क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर आठ, नौ, दस, इन क्वेश्चनों के अलावा आपको कुछ और पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो जितने भी दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं, इन क्वेश्चनों को पढ़ लीजिएगा, ये आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। अब ये जो क्वेश्चन आपको बताए जा रहे हैं, यदि आपको इनके आंसर चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, आपको तुरंत आंसर सेंड कर दिए जाएंगे। ये पूरा आपका हो चुका है। ठीक है, क्वेश्चन पेपर एक से लेकर तेईस तक संपूर्ण सॉल्यूशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी मिल जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। साथ ही आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, कौन से ज़िले से देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। Thanks for watching.